हेलो फ्रेंड्स वास्वात किचेन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मसूर दाल के वेज रिच शामी कवाब ये बहुत ही स्वादिश्ट और क्रिस्पी बनते हैं इसे आप बच्चों के टिफिन में दे सकते हैं किटी पार्टी में स्टार्टर के रूप में सर्व कर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले जिससे हमारी नई रेस्पी सबसे पहले आप तक पहुंचे आइए देखते हैं मसूर का कवाब बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए धाई सगु एक चमच पिसा हुआ लाल मिर्च आठ दसकली लहसुन के दो टुकड़ा अद्रक के दो बॉय डालू दो खड़ी प्याज चार हरी मिर्च एक बावल धन्या कटी हुई और मस्टर्ड अउयल एक कटोरी ये सब आप अपनी आवशक्ता नुसा कम जादा कर सकती हैं क शबी वत अमानओं को हमने काट लिया है प्याज को छोटे चोटे टुकड़ो में हरी मिर्च को चोटे अद्रक को ग्रेट कर लिया है लहसुन का पेच्ट बना लिया है अलू को ग्रेट कर लिया है धन्या की पत्ती काट ली है सबसे पहले गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और गैस को अन करेंगे और कढ़ाई को गरम होने देंगे जब कढ़ाई गरम हो जाएगी तो गैस बंद कर देंगे कड़ाई गरम हो गई है अब गैस बंद करेंगे और सारे मसाले को इसमें बारी-बारी से डाल के रोस्ट करेंगे मसाले रोस्ट हो गए है अब इसे हम दर्बरा पीस लेंगे मसाले को दर्बरा पीस लिया है इसे बहुत महीन नहीं पीसते हैं दाल को मिक्सी में महीन पीस लिया अब इसे हम बावल में निकाल देंगे अब गैस पर कड़ाई चड़ाके गैस को आउन करेंगे और इसमें दो बड़े चमस्च मस्टर्ड ऑल डालेंगे जब तक ऑईल गरम हो रहा है तब तक इसमें हम मसूर की दाल में एक कप पानी डाल के इसका गोल बनाएंगे और स्वादा नुसार थोड़ा नमक डाल देंगे और पिसी हुई लाल मिर्च को डाल देंगे और अच्छे से मिलाके इसका घूल तयार कर लेंगे जब गरम हो गया है अब इसमें सबसे पहले हम कटीनी प्याज डाल देंगे और फ्लेम को स्लो कर देंगे फिर हरी मिच डाल देंगे और ग्रेट की अधर दाल देंगे और लेसन का पेस्ट डाल देंगे सबको जिल मिल होने तक फ्राइड करेंगे प्याज हरी मिर्ची अधर जिल मिल हो गई है अब इसमें हम गरम मसाला डालेंगे ऐसे अच्छे से मिला लेंगे प्याज जिल मिल हो गई है अब इसमें हम मसूर की फिसीनी डाल डालेंगे फ्लेम को सलो कर देंगे अर इसे हलवे की तरह बनाएंगे इसको slow flame पर ही धीरे दीरे चलाते चलाते हल्वे की तरह बनाएंगे दाल का हल्वा बनके तयार है अब इसे हम ठंडा होने देंगे फिर इसकी टिकिया बनाएंगे दाल ठंडी हो गई है अब इसमें हम आलो मिलाएंगे अरदहना के पतिए डालेंगे और अच्छे से फिर इसको मिलाएंगे नमक को हमने पहले ही मिला लिया है और सारी मेनादिये हैं अब इसको अच्छे से मिलाकें और इसकी पतली पतली टिकया बनाएंगे आ हमसाले आलु धन्या की पत्ती सब अच्छे से मिलके तयार हो गई है अब हम इसके कवाब बनाएंगे हाथ पे हल्का सा तेल लगाएंगे और इसके कवाब बनाएंगे आप छोटे बड़े लंबे कोल जैसे चाहिए अपनी आवशक्ता और सुधानु साथ बना सकती हूं कवाब बनके तयार हैं अब इसको हम सेखेंगे गैस पर फ्राइपन चढ़ा के गैस अन कर लिया है अब इसमें मस्टर्ड ऑईल डालेंगे और उसे गरम होने देंगे इसमें ऑईल बहुत ही कम लगता है इसे आप देशी घी में भी बना सकती है इससे इसका अरोमा उस्वाद बढ़ जाता है ओईल गरम हो गया है अब इसमें हम कवाब को धीमे धीमे डालेंगे और प्लेम को स्लो रखिएंगे इसके ऊपर हलका हलका ओईल लगा देंगे जब मीचे से इस सिख जाएगा तब इसे पलटेंगे अब इसे पलट कर देखते हैं कि ये पीछे से पका है कि हुए गुलाबी गुलाबी सिख गया है इसी तरह से सारी कुट्टिक्या को फलट लेंगे और हलका सा दबा देंगे अब दूसरी साइड शीख में के लिए इसमें हलका हलका किनारे किनारे से पाइल डाल रेंगे मार्नड ताइक नीचे भी अच्छे से कुर्खोरी चुर्खोरी सिख जाएँ अज्यू मुलीलीकल्ट गरते हिए यह स्यखिक değilsर। पीछे से गुलावी गुलावी अच्छे से सिख गया है अब कवाब अच्छे से शिख गयी हैं। अब इनको हम एक प्लेट में निकालेंगे पैन में फिर ओयल डालेंगे और थोड़ा सा इसे गरम होने देंगे अब फ्लेम को स्लो करेंगे और और टिक्या डालांगे मसूल डाल के शामी कबाब बनकर तयार हैं यह खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट होते हैं आप गेस्ट के सामने आम और पुदीने की चट्नी के साथ और सिर्के वाली लच्छेदार प्याज के साथ सर्व कर सकती हैं यह सभी को बहुत पसंद आएगा इसे आप भी बनाएए खाईए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए कि आपको शामी कबाब कैसे लगे